हेलो स्टूडेंट एड एवरीवन आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंग्लिश बाल भारती स्टांडर्ड फोर्थ की सिक्स लेसन की बारे में एक्स्प्रेंड करने वाली हूँ सो लेट्स स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो सेक्स लेसन जो नेम है इस वनली अ मैटर ऑफ प्रैक्टिस अल्ली मिन सिर्फ मैटर मतब कोई भी बात प्रैक्टिस मतलब अभ्याज सो स्टार्ट करते हैं फर्स पैरग्राफ से लॉंग लॉंग एगो इन फारवे चाइना दर लिव एन आर्चर कॉल्ड चैन्याओजी बहुत पहले की बात है बहुत पहले चाइना में एक आर्चर रहा करता था जिसका नाम है चैन्याओजी आर्कर मीन्स क्या होता है आर्चर मीन्स जो तीर का निशाना बहुत अच्छे से लगाते हैं उसे आर्चर कहा जाता है और वो बहुत अच्छे जो आर्चर थे जिने बहुत अच्छे से निशाना लगाना आता था धनुश बांड से और अपना अद्बुत जो है वो आर्चरी जो है वो परफॉर्म करते थे हिकोड हीट दे टार्गेट प्रिसासीली अद्दौम केंद पर ड्खेर से लगान मिला जर्ट अच्छे से निशाना भाना है यासे गरार हिको से जोल 10 च्योल करते बहुत अच्छे से आर्खेर से थे लांग डिस्टेंस बहुत दूरी से तो यहां पर बता रहा है कि चैन यौजी एक बहुत अच्छे आर्चर थे और बहुत अच्छे निशानरी बाच से और कहीं पर अगर किसी सेंटर पर अगर उन्हें मारना होता था तो इदम सही निशाना लगाते थे जो की बहुत दूर प अच्छले, आपल च्छे जो कीकिन के अच्छे नियुए कर घंदरे च्छुत में कधिकल में और रहे पिस्टा भूला की कधिंर होता, इस पीजाने और दूर्टू दूरे के साबनी चैनरी, और दूरे हने अच्छले भी तो पसंदी है शौप मतलब दिखाना, skills मतलब उनकी जो भी, उनकी skills से जो भी उन्होंने सीखा था admiring crowds, तो crowds मतलब भीड, gathered मतलब इकठा होना, around him उनके चारो तरफ One day he was practicing his skills in front of many admirers when he noticed an old man standing at the back Practicing मतलब, practicing मतलब की practice करना किसी चीज़ का, skills in front of, मतलब front में सामने admirers मतलब आज पास जो भी लोग थे, तो वो यह जो archer थे, वो क्या करते थे हमेशा एक दिन उन्होंने क्या किया, अपने skills को practice कर रहे थे, बाकी सारे जो आज पास की जो लोग थे उनके सामने और उसे समय उन्होंने एक old man को देखा, जो उनके पीछे खड़ा था He noticed an old man standing at the back The man was carrying guards of oil that were hanging from a long cane on his shoulder और उस old man को जब उन्होंने चैनी ओजी ने देखा, तो उसने अपने shoulder पर जो है, guards of oil को hang किये हुए था Hang के मतलब लड़का है हुए था, long cane जो cane था, oil का, वो बहुत ही बड़ा था Guards मतलब जो bottle guards locky होती है, आपने देखा होगा सबजी का तो वो जो है, उसकी guards of oil, उस locky का जो oil है, उसने एक long cane में लेके बहुत ही काफी time से वो carry किये हुए था, अपने shoulder पर All the other people were clapping their hands and praising chaniozi सारे जो लोग खड़े थे, जो chaniozi को देख रहे थे, वो लोग तारिया बजा रहे थे, clapping कर रहे थे अपने hands को और उनकी वावाही, praising means वावाही उनको बढ़ावा दे रहे थे chaniozi को But this old man was quite, but वो जो बुड़ा अदमी था, जो old man था, जो उसके पीछे खड़ा था, वो काफी शान्त था He neither clapped nor uttered words of praise, उसने नहीं ताली बजाई और नहीं कुछ ऐसे शब्द बोले जिसे चैनiozi को अच्छा लगे He just stood there nodding his head, वो अबस खाई दूर खड़े, अपने सिर को हिला रहा था And said it's just a matter of practice, और कहां, और सिर को हिलाते हुए, अपने सिर को हिलाते हुए उन्होंने यह सिर्फ कहां कि यह सिर्फ एक practice की वज़े से हुए, हो सकता है It's just a matter of practice, मतलब यह बात जो है यह जो चीज़े कर रहे है चैनiozi, यह इनके सिर्फ practice की वज़े से हुए है ऐसा उन्होंने कहा, नहीं उस चैनiozi की वाहिवाही की, नहीं clapping किया जबकि बस खाली, It's just a matter of practice, यह कहा तो यह देख कर चैनiozi जो है वो गुस्सा हो जाता है Are you archer yourself? Do you think anyone can do what can do with my bow and arrows? जो चैनiozi है वो अन्होइट गुस्सा हो जाता है और वो, Are you an archer yourself? क्या तुम archer हो? Do you think anyone can do? क्या तुम archer हो खुद? या फिर ऐसा, Think anyone can do? या फिर ऐसा सोचर हो कि यह चीज़े कोई और कर सकता है What I can do with my bow and arrows? क्या तुम खुद archer हो या फिर यह चीज़े कोई और भी कर सकता है bow and arrows से? जो कि मैं कर रहा हूँ ऐसा चैनिया उजी जो है, वो old man से कहता है No sir, the old man replied तो फिर ऐसा old man ने क्या reply किया यह सुनके? उसने कहा, No sir ऐसा उत्तर दिया I am not an archer, मैं एक archer नहीं हूँ And I don't doubt your skill और नहीं मुझे आपके आपकी जो skills है, जो आपने जो सिखी है यह चीज़े मुझे उस पर कोई संदे ही भी नहीं है कोई doubt नहीं है All I said was everything is matter of practice मैंने तो सिफ इतना ही कहा कि यह साई चीज़े सिफ प्रक्टिस की वज़े से हुई हो पाई है तो चैनियोजी बिकम वेरी अंगरी तो फिर यह सुनकर चैनियोजी फिर से मतलब वो गुसा हो जाता है What do you know that you pass such thoughtless comments on other people तो चैनियोजी क्या कहते है उस old man से कहते हैं कि What do you know that you pass such thoughtless आप क्या जानते हो और यह जो thoughtless comments लोगों के बीच में कह रहे हो Who are you? आप हो कॉन? ऐसा चैनियोजी कहते हैं old man से Then please don't get angry तो जो old man होते हैं वो कहते हैं कि आप गुसा मत होए होए Sir I am an oil seller as you must have guessed from the guards मैं सिफ एक oil seller हूँ जो जैसा कि आप मुझे यह guards को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि मैं एक oil seller हूँ Every day I fill these guards with oil and sell them हर दिन मैं क्या करता हूँ? इस guard को क्या करता हूँ? Oil इस guard के अंदर oil fill करता हूँ और लोगों को sell करता हूँ Fill मतलब भरना, sell मतलब बेचना Over the years I have achieved some skills in filling the guard So, बहुत सालों, कुछ सालों, बहुत सालों से मैंने क्या, यह skills जो है, मैंने अचीव किया है Guard में oil fill करना मतलब कि guard में हमेशा मैं oil यह भरते हा रहा हूँ, मैं मुझे बहुत काफी सालों हो गए है If you allow, I will show it to you अगर आप मुझे इजाज़त दे तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ Allow मतलब show करना Grounded chain या होजी Everybody was curious to see what would happen next सारे लोग जो आपे और भी सारे लोग जो खड़े थे वो सारे लोग उसक थे, curious थे बहुत ही उनके अंदर जानने की इच्छा थी कि क्या होने वाला है, यह old man क्या करने वाला है क्या शोक करने वाला है, सब लोगों की बीच The next page पर आते है Patently the old man set down and empty guard on the ground तो बहुत ही ध्यारे पुरुवक से वो जो old man था वो set down हो गया, नीचे बैड़ गया और जो guard था, lucky, guard means lucky, empty मतलब खाली तो खाली जो lucky था, जो empty guard था उसको ground पर रख देता है, जमीन पर रख देता है Then he put a small coin on the mouth of the guard फिर उसके बाद उस guard के इदम mouth पर, इदम top पर जो है, उसके mouth के इदर coin को रख देता है फिर क्या होता है, in those days, small coins had a little hole at the center तो यहाँ पर यह लिखा है कि जो पहले के time पर जो coins होते थे, उनके बीच में holes हुआ करते थे उनके center में holes हुआ करते थे, यह coin है और उनके middle में holes हुआ करते थे, इस तरीके से So, next, then the old man stood up, took some oil in his ladle and began to pour oil into the guard from a height फिर क्या हुआ, उस खाली guard को जो है, old man जमीन पर रखते हैं, उसके बाद उसके उपर, उस guard की face पर, उपर, सबसे top पर coin रख देते हैं इसमें hold रहता है, और फिर उसके बाद खड़े हो जाते हैं, stood up means खड़े हो जाते हैं and took some oil, उसके बाद कुछ oil लेते हैं, his ladle, अपने ladle में जो मतब की जिससे वह oil लेते हैं, उससे ladle कहते हैं and began to pour oil, उसके बाद वहां से फिर वो खड़े हो के जो है, उसको पोर करने लगते हैं, नीचे गिराने लगते हैं into the guard from a height, कहां पर गिराने लगते हैं, गार्ड पर गिराने लगते हैं, कुछ height पर, कुछ उचाई से, height means उचाई, the oil went straight into the guard through the hole और वो oil क्या होता है, वो सीधे guard के अंदर, उस coin के hole के अंदर से पास होके वो guard के अंदर चला जाता है, when the old man had finished filling up the guard, जैसे ही वो guard को oil से पुरा fill कर देता है, fill करके खतम कर देता है, he lifted up the coin, तो उसके बाद वो उस coin को हटा देता है, not a trace of oil could be seen on it, और नहीं, एक भी oil का, कु the people watching it were speechless with wonder, तो यह देखकर सारे जो लोग थे वो बिना, मतलब कि वो कुछ बोल ही नहीं पाए, speechless होगे, मतलब कि उनकी मुह से कुछ भी नहीं, मतलब कि वो unable to speak, कुछ कहीं नहीं पारे थे, यह देखने के बाद, but the old man only smiled, लेकिन जो old man जिनोंने guard को feel किया, वो काफी, मतलब थोड़ा सो उनोंने smile किया, as I said, there's nothing special about it, और क्या कहा, smile करते हुए, कि यह जो चीज़े है, मैंने, यह कुछ special चीज़े नहीं है, यह सिर्फ it's only a matter of practice use, यह सिर्फ practice की वज़े से ही हो पाया है, जो कि आप देख रहे हैं, चैनियोजी lost all his anger and annoyance, तो यह सारा चीज़ देखकर चैनियोजी जो है, अपने सारे गुस्से को lost कर देता है, anger means गुस्सा, lost means खो देता है, अपने गुस्से को हटा देता है, and annoyance जो भी उसके अंदर जो annoyance थी, जो भी नाराज था, नाराजगी थी, जो गुस्सा था, वो सारा वो जो हटा देता है, he just gave a short laugh and said, और उन्होंने म चैनियोजी को सारा मद्द की हटा देते हैं, और थोड़ा सा स्माइल करते हसते हैं, और क्या कहते हैं, said, you have taught me something important today, आज तुमने मुझे कुछ नया चीज सिखाया है, After that, चैनियोजी never show off or boasted about his skills as an archer, उस दिन के बाहर से चैनियोजी ने कभी भी अपने skills को जो है, show off नहीं किया किसी के सामने, Show off मतलब दिखाना, show off मतलब दिखावा करना, show off and boasted both meaning are same, skills मतलब अपने जो भी, उनकी, जो भी skills थे, आर्चर, means, जो तीर धनिशबान चलाते हैं, उसे आर्चर कहते हैं, तो इस तरीके से चैनियोजी को जो है, अपने, जो आर्चरी पे उन्हें काफी मतलब घमन था कि ये चीज मुझे सिर्फ आती है, और वो हमेशा दूसरों के सामने, show करते थे, तो ये old man की वज़र से, old man ने बस इतना कहा कि इस बलनी है, matter of practice, इसके कारण उन्हेंने और भी बहुत साइचीजे show करके दिखाए, अपना जो guard है, उसमें oil fill करके दिखाया, coin के through, और coin में बिना छोटे से hole से किस तरीके से oil pass किया, और उस oil coin में बिल्कुल भी oil नहीं लग इस तरीके से चैनियोजी जो है, फिर कभी अपने skills को जो है, किसी के सामने show off नहीं करते थे, नहीं तो उनहीं लगता था कि ऐसा archer सिफ मैं ही हूँ इस दुनिया में, और मेरे जैसा कोई भी नहीं है, तो यह चीज देखने के बाद, archer को जो है, चैनियोजी को है, समझ में आया, थैंक यू फर वाचिं मैं इस वीडियो गाई, इस वीडियो गाई, इस वीडियो थैन प्लीस लाइक, सब्सक्राइब और शेर, थैंक यू